हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध नगर व स्थलों के उपनाम, जो कि mp सरकार की किसी भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। mp सरकार की एग्जाम जैसे MP police constable exam, MP psc exam, mp patwari exam, इन सभी एग्जाम्स में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश की संगमरमर नगरी मार्बल सिटी किसे कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, जबलपुर को। जबलपुर को मध्य प्रदेश की संगमरमर नगरी या मार्बल सिटी के नाम से जाना जाता है। जबलपुर क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा संभाग है। साथ ही यह मध्य प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जिला है। इसे मध्य प्रदेश की न्यायिक राजधानी भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, मध्य प्रदेश में मंदिरों एवं मूर्तियों का नगर किसे कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, उज्जैन को। उज्जैन को मध्य प्रदेश में मंदिरों एवं मूर्तियों का नगर कहा जाता है। उज्जैन शहर क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, महाकाल की नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, उज्जैन। उज्जैन में महाकाल ज्योतिर्लिंग स्थित है, इसलिए इसे महाकाल की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। उज्जैन में प्रत्येक बारह वर्षों के अंतराल पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, शिल्पकला का तीर्थ के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, खजुराहो। खजुराहो को शिल्पकला का तीर्थ के नाम से जाना जाता है। खजुराहो मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों ने करवाया था। वर्तमान में यहाँ बाईस मंदिर अस्तित्व में है और खजुराहो छतरपुर जिले में स्थित है। खजुराहो को पत्थर पर तराशी गई नगरी भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा प्राचीन शैल चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? चार स्थान दिए गए आपको और पूछा गया इनमें से कौन सा स्थान शैल चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, भीमबेटका। भीमबेटका स्थान प्राचीन शैल चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। भीमबेटका मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, बौद्ध जगत की पवित्र नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, सांची को। सांची को बौद्ध जगत की पवित्र नगरी के नाम से जाना जाता है। सांची मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में बेतवा नदी के तट पर स्थित एक छोटा गांव है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, mini mumbai के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, इंदौर को। mini mumbai के नाम से इंदौर शहर को जाना जाता है। इसे मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश के लखनऊ के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, सिवनी को। सिवनी को मध्य प्रदेश के लखनऊ के रूप में जाना जाता है।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से किसे मैगनीज नगरी के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, बालाघाट को मध्य प्रदेश में मैगनीज नगरी के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही बालाघाट मध्य प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला भी जिला है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से किसे चूना नगरी के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक, कटनी को चूना नगरी के रूप में जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से किसे आनंद नगरी city of joy के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, मांडू को आनंद नगरी या city of joy के रूप में जाना जाता है। मांडू में दाई महल, असरफी महल, रानी रूपमती महल, जहाज महल, हिंडोला महल प्रमुख दर्शनीय स्थल है, जो कि एग्जाम्स में पूछे ही जाते हैं। तो इन्हें आपको याद रखना है कि यह सब मांडू में स्थित है। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र को गेहूं का भंडार के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, मालवा क्षेत्र को। मालवा क्षेत्र को मध्य प्रदेश में गेहूं के भंडार के रूप में जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से किसे तानसेन नगरी के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, ग्वालियर को तानसेन नगरी के रूप में भी जाना जाता है। तानसेन अकबर के नवरत्नों में से एक थे। तानसेन के बचपन का नाम रामतनु था और तानसेन का मकबरा भी ग्वालियर में स्थित है, इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, झीलों की नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, भोपाल। प्रदेश की राजधानी भोपाल को झीलों की नगरी के रूप में जाना जाता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, पर्यटकों का स्वर्ग के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, पचमढ़ी को पर्यटकों का स्वर्ग के नाम से जाना जाता है। पचमढ़ी मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, भारत का डेट्राइट के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, पीथमपुर को भारत का डेट्राइट के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न हमारा, मंगल ग्रह के जन्मभूमि के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, उज्जैन शहर को मंगल ग्रह के जन्मभूमि के नाम से जाना जाता है। उज्जैन को महाकाल की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ महाकाल ज्योतिर्लिंग स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से किसे अहिल्या नगरी के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, महेश्वर को अहिल्या नगरी के रूप में जाना जाता है। महेश्वर नर्मदा नदी के तट पर स्थित एक शहर है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक उन्नीस, निम्न में से किसे मध्य भारत का सोमनाथ के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, शिव मंदिर भोजपुर को मध्य भारत का सोमनाथ के रूप में जाना जाता है। यह मंदिर बेतवा नदी के तट पर स्थित है और इसका निर्माण धार के प्रसिद्ध राजा भोज ने करवाया था।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, सुनहरे जिलों के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, खंडवा खरगोन जिलों को संयुक्त रूप से सुनहरे जिलों के रूप में जाना जाता है। खंडवा खरगोन कपास उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक इक्कीस, मध्य प्रदेश की गंगा किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और पूछा गया है प्रदूषण के आधार पर मध्य प्रदेश की गंगा किसे कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, बेतवा नदी को प्रदूषण के आधार पर मध्य प्रदेश की गंगा कहा जाता है। बेतवा नदी का उद्गम रायसेन जिले के कुमरा गांव से होता है। यह यमुना की सहायक नदी है। इसे बुंदेलखंड की जीवन रेखा भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, malva ki ganga के नाम से किस नदी को जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, क्षिप्रा नदी को। malva ki ganga के नाम से क्षिप्रा नदी को जाना जाता है। क्षिप्रा का उद्गम इंदौर के काकरी बर्डी पहाड़ी से होता है। इसी के किनारे उज्जैन में सिंहस्थ का आयोजन किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किसे सफेद शेरों की भूमि के नाम से जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, रीवा को सफेद शेरों की जन्मभूमि के नाम से भी जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किसे कपड़ों का शहर कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो, इंदौर को कपड़ों का शहर भी कहा जाता है। इसके अतिरिक्त इंदौर को mini mumbai, मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी और खेल राजधानी भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किसे महलों की नगरी के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, मांडू को महलों की नगरी के रूप में भी जाना जाता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किसे डायमंड सिटी के नाम से जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, पन्ना को डायमंड सिटी के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश में पन्ना में डायमंड का उत्पादन सर्वाधिक मात्रा में होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश का मोगली लैंड किसे कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, पेंच राष्ट्रीय उद्यान को मोगली लैंड के नाम से भी जाना जाता है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान में मोगली लैंड विकसित किया गया है। यहाँ मोगली उत्सव का आयोजन किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, प्रदेश का सांस्कृतिक केंद्र के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर तीन, भारत भवन को प्रदेश का सांस्कृतिक केंद्र के नाम से भी जाना जाता है। भारत भवन के वास्तुकार चार्ल्स कोरिया थे, तो इनका नाम आपको याद रखना है, यह भी पूछा जाता है। भारत भवन भोपाल में स्थित है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, पत्थर पर तराशी गई नगरी के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, खजुराहो को पत्थर पर तराशी गई नगरी के रूप में जाना जाता है। खजुराहो में सबसे बड़ा मंदिर कंदरिया महादेव मंदिर है, जिसकी तुलना भुवनेश्वर के लिंगराज मंदिर से की जाती है। खजुराहो मंदिर के जो निर्माण है वह चंदेल शासकों के द्वारा करवाए गए थे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, वर्ष 2017 में सांची के स्तूप का छाया चित्र कितने के नोट पर छापा गया? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, दो सौ रुपये के नए नोट पर सांची के स्तूप का जो प्रतीक है उसका छाया चित्र छापा गया है। सांची के स्तूप का निर्माण मौर्य शासक अशोक महान ने करवाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए क्विज रखी है, जिसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है, प्रदेश का कौन सा शहर रेलवे जंक्शन के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका जो राइट आंसर है वह आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लोगों को MP police constable exam 2016, 2017, mp patwari exam 2017, SSC GD constable exam 2019, MP SI exam 2016, 2017, SSC CHSL exam 2021 एवं अन्य सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस की वीडियो देखना है तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और आप इन सभी वीडियोस की pdf फाइल फ्री में download करने के लिए मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। जय हिंद दोस्तों।